जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, अगर आप नवरात्रि की चौकी में खेतरी बोते हो माता की और आपकी खेतरी आती नहीं है तो आप ये उपाय करो, खेतरी भी आएगी और मनोकामना भी पूरी होगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका कोई ऐसा कार्य है जो आप माता से ऑलरेडी पहले से मांग रहे हैं लेकिन आपकी मनोकामना पूरी नहीं हो रही है, अब आप इसी चीज़ को लेकर घबरा जाते हो कि भाई हम तो इतनी पूजा पाठ करते हैं, माँ के फास्ट रखते हैं, मंत्र जाप करते सब कुछ करते हैं, लेकिन माता हमारी सुनती क्यों नहीं है, हमारी मनोकामनाएं पूरी क्यों नहीं कर रही है? आप ऐसा ही कुछ सोचते हो तो अब आपको ऐसा ना तो सोचना पड़ेगा और ना आपको घबराने की ज़रूरत है। जो आज मैं आपको नवरात्रि के दौरान का उपाय बताने जा रही हूँ, जो आपको नवरात्रि में करना है, वो भी पहले दिन, जब सुबह आप अपने घर में माँ काली के नाम से, माता रानी के नाम से खेतरी बोएंगे, उसी समय अगर कोई मनोकामना है आपकी तो किस तरीके से आपको पूरी करनी है और किस तरीके से आपकी मनोकामना पूरी होगी, माँ काली आपकी जल्दी मनोकामना सुनेगी। जब आप माँ काली की खेतरी अपने घर में बोएंगे चौकी के साथ, तो उसमें कुछ चीज़ है जो आपको रखनी है जिससे आपकी मनोकामना माँ काली तुरंत हाथों हाथ पूरी करने लग जाती है जब आप ये कार्य करते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताने वाली हूँ, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो भाई जितने भी माता काली के भक्त हैं या अन्य देवियों के भक्त हैं, तो नवरात्रि का फेस्टिवल तो सभी अपने घर में मनाते हैं, ठीक है। तो जब माता की चौकी लगाते हैं सबसे पहले, ठीक है, फिर माता की कलश स्थापना करते हैं, फिर लास्ट में खेतरी को बोते हैं। तो हमेशा जब भी खेतरी को आप बोते हो तो खेतरी आपको लास्ट में ही बोनी चाहिए। जब आप माता की चौकी लगा लें, कलश स्थापना कर लें, तब आपको खेतरी को बोना चाहिए। अब कुछ लोग ऐसे हैं, मैंने देखा है कि जैसे पंद्रह तारीख से नवरात्रि स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है, तो वो चौदह तारीख को रात को खेतरी बो देते हैं माता का नाम लेके। तो ऐसा आपको कभी नहीं करना चाहिए। नवरात्रों के पवित्र दिन में ही खेतरी को बोआ जाता है और तभी आपकी मनोकामना सुनती है माता काली, जब आप नियम और कार्य से अपना मतलब काम करते हो। तो आपको करना क्या है ये मैं बता दूं। जब आप खेतरी बोएंगे अपनी चौकी के पास, तो जो जिसमें मट्टी की डोंगे में आप खेतरी को बोते हैं तो उसमें आपको क्या करना है, जब आप खेतरी बोएँगे उससे पहले मट्टी के डोंगे में आपको एक रुपया रखना है, ठीक है। एक रुपया और एक सुपारी, ये दो चीज़ आपको उसमें बोनी है। मतलब जब आप मट्टी के डोंगे को मतलब रखेंगे, ठीक है, जब खेतरी बोने चाहेंगे तो आपको सबसे पहले क्या करना है, मट्टी के डोंगे पे आपको सातिया बनाना है, ठीक है। सातिया बनाकर आपको एक रुपया और एक साबुत सुपारी अपने हाथ में रख के पहले अपनी कोई भी मनोकामना मांगे, जो आप मतलब माता से मांगना चाहते हैं, जो भी चीज़ हो आपकी पर्सनल, कैसी भी चीज़ हो, जो भी आप माता से मांगना चाहते हैं, जो पहले से मांग रहे हैं आप और आपकी सुनवाई नहीं हो रही है, वही चीज़ आप उस खेतरी में मांगो। मैं बता रही हूँ आपको किस तरीके से करना है, ठीक है। तो जब आप अपनी मनोकामना मांग लेंगे, माता को बता देंगे, तो आपको एक रुपया और साबुत सुपारी खेतरी के अंदर रख देनी है, ठीक है। जो मट्टी का डोंगा आपने जिसमें खेतरी बोएँगे उसके अंदर बीच में रखना है, बिल्कुल बीच में, और रखकर बीच में फिर उसके ऊपर मट्टी डाल देनी है। इस तरीके से आपको खेतरी को बोना है, जिस तरीके से मैं बता रही हूँ। और जैसे ही आप अपनी खेतरी को बोएँगे तो खेतरी को किस तरीके से बोना है, जब आपने मट्टी डाल दी ऊपर से तो थोड़ी मट्टी आपको अलग से बचा लेनी है। फिर आपको जो जोए होते हैं वो आपको सारे में फैला देने हैं डाल के। जब आपने सारे जोए फैला दिए और जो थोड़ी मट्टी बची है वो मट्टी आपको दोबारा से जोए के ऊपर डाल देनी है। बस हो गया आपका काम। और खेतरी आपकी ऐसी आएगी कि जो आती भी नहीं है, जिन लोगों के घर में खेतरी नहीं आती है वो लोग भी आज इस वीडियो को देखकर खुश हो जाएंगे कि उनकी जब खेतरी एकदम ऐसे आएगी जैसे आप सामने स्क्रीन पे देख रहे हो, हरी भरी। तो बस आपको इसी तरीके से करना है और आपका कोई काम नहीं, मनोकामना पूरी नहीं हो रही है, कोई काम नहीं बनता है तो खेतरी में एक बार इस तरीके से मनोकामना मांग के देखें। मैं आपको बताऊं, दो तीन बार मैंने अपनी मनोकामना मांगी थी जब मैंने खेतरी बोई थी, तो मेरी खेतरी एकदम हरी भरी आई थी और मेरी मनोकामना भी माता काली के आशीर्वाद से नवरात्रों में ही पूरी हो गई थी, मतलब जो चीज़ मैंने मांगी थी। तो आप भी इसी तरीके से मांगो जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ। कुछ लोग होते हैं जिनको तरीका नहीं पता होता कि भाई देवी देवता से कैसे अपनी मनोकामनाएं पूरी कराते हैं, कैसे अपने कार्य पूरे कराते हैं, तो वो लोग मतलब बेचारे उनको इतना पता नहीं होता, फिर वो सोचते हैं कि हमारी तो माता रानी सुनती ही नहीं है। तो ये जो सब चीज़ें सोचते हैं, जब आपको पता ही नहीं है कि कार्य किसी भी देवी देवता से कैसे लिया जाता है तो फिर आप कैसे कार्य करा सकते हैं। तो इसीलिए मैं आप सभी के लिए ऐसी वीडियो लेकर आती रहती हूँ ताकि आपको भी पता चले और आप भी अपने सारे कार्य माता रानी से खुद कराएं। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को बिल्कुल अच्छे तरीके से समझा दिया है और आपकी समझ में आ गया होगा, नहीं भी आया है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली आपकी मनोकामना पूरी।